हेलो एरीवन आज मैं बनाने वाली हूं तिल और गुड के लड़ू के लिए हमें देखिए श्रिक तिल और गुड दो चीज में बनाऊंगी और अगर आपको ड्राइफ्रूट्स भी डालना है आप डाल सकते हैं यह ड्राइफ्रूट्स हमने बस थोड़ा सा ही लिया है तो प तिल को गुंते वे दोमनट हो गया है और इसमें से फूटने की आवाज भी आ रही है तो अब मैं इसको उतार लोगी कि ज्यादा देर भूलने से यह जल जाएगा तो इसको मैं कैस को बन करके इसमें नीचे उतार लोगी अब हमको गुड़ की चाशनी बनाने के लिए एक हमने बड़ा सा बरतन रख दिया है अब मैं इसमें डालूंगी यह गुड़ 700 ग्राम तिल में हमने 700 ग्राम गुड़ डाला है और अब बस अब आधा ग्लास पानी इसमें हमने डाल दिया है और इसको बराबर से चलाते रहना है ताकि यह जलने न पाए तब तक चलाना जब तक यह गुड़ अच्छे से गलना जाए यह हमारा पूड़ एक नम गलने ही वाला है इसको भी थोड़ी दर और पकरना है तो अब तक यह मारा पूड़ अच्छे से गल गया है और इसमें जाग एकलने लगा है इक इंक यह हुआ है इडिया है अबस के लिए चुर।स्ट स्वड़ अभी आ है तो शें जागा है कि मेशसे ही टाल तो भी थे खरोHU और चलाते हैं जब तक कि थोड़ा साथ सूप न जाये ये ड्राइफुट्स्वी में उपर से डाल लोगी इस पर अच्छे समूज कर दोंगे ये दिखिए चाचनी एकदम से इसमें खुल गई है अब मैं इसको उतार लोगी इसको बन करगी इसको थोड़ा से थंड़ा हो जाए फिर मैं इसका गुल्बोल नड्डू बना लोगी इसको थोड़ा थंड़ा होने के इंदिशार करें तो यह इससे हाथ जल जाएगा तिल थंड़ा हो चुका है अब मैं इसको आकार में गोर्गोल लड्डू बना लोगी तो इसके लिए हमने देखिए यहां घी रख लिया है घी को हाथ में लगा करके ठीक है इसको गोर्गोल लड्डू बना लोगी अब अपने हिसाब से बड़ा चोटा जूगी बनाना चाहें बना सकते हैं यह देखिए तिल का लड्डू तयार हो गया है और बनाना बहुत ही आसान है और यह हमारे ठंड़क में बहुत ही गरम भी होता है तो ठंड़क के लिए आप इसको आप बनाए खाएं और मेरा यह बनाए हो तरीक अगर जो आपको पसंद है तो आप इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ओके थैंक्यू बनाए हो आपको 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